Hello everyone, welcome to career information job alerts. तो हमेशा की तरह आज आपसे मैं जो recruitment शेयर करने वाला हूँ वो है Power Grid Corporation of India Limited, यानी कि PGCIL के अंडर जो अप्रेंटिसशिप्स के लिए जो recruitment निकला है उसके बारे में। इसमें लगभग 1150 प्लस वैकेंसीज है और रीजन वाइज यहाँ पे वैकेंसीज जो है अलग-अलग की है। 12 रीजन के लिए वैकेंसीज है। उसके बाद यहाँ पे जो है ITI वाले भी अप्लाई कर सकते हैं कुछ वैकेंसीज के लिए। उसके बाद में डिप्लोमा बेस भी अप्लाई कर सकते हैं और ग्रेजुएशन बेस भी अप्लाई कर सकते हैं और अदर स्ट्रीम्स के लिए अभी यहाँ पे जो है यानी कि नॉन टेक्निकल स्ट्रीम्स के लिए भी यहाँ पे कुछ अप्रेंटिसशिप के लिए वैकेंसी है। ग्रेजुएशन वालों के लिए लगभग आपको यहाँ पे 15,000 तक स्टाइपेंड है। उसके बाद में आपका डिप्लोमा वालों को यहाँ पे 12,000 तक स्टाइपेंड है, 11,000 आपका जो है ITI वालों को लगभग यहाँ पे स्टाइपेंड है। बाकी सारी चीजें मैं आपको ये जो वीडियो है इसमें शेयर करूंगा, जैसे कि सिलेक्शन पैटर्न कैसा है और हर रीजन में कौन से पोस्ट या कौन से ट्रेड, कौन से अप्रेंटिसशिप ट्रेड के लिए यहाँ पे कितनी वैकेंसी है वो भी आपसे शेयर करूंगा। और लास्ट में अप्लाई कैसे करना है वो भी ध्यान से सुनो, क्योंकि आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया और जैसे कि MHRD NATS ऐसे साइट पे आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना है, वो सारी आपको प्रोसीजर में आगे बताऊंगा। सबसे पहले वैकेंसीज के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पे लगभग 12 रीजन्स है जिसके अंडर ये recruitment निकला है। तो सबसे पहला जो रीजन है यहाँ पे वो है कॉर्पोरेट सेंटर गुरुग्राम, जो है कवरिंग स्टेट जो इसका है वो हरियाणा है। ओके, तो चलते इसकी नोटिफिकेशन की तरफ। एक साल का आपका अप्रेंटिसशिप का ट्रेनिंग रहेगा जो कॉर्पोरेट सेंटर दिया है। उसके बाद में यहाँ पे ट्रेनिंग लोकेशंस भी दिए हैं गुरुग्राम और पाल मानेसर। उसके बाद में यहाँ पे जो वैकेंसी है वो टोटल 47 है। ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल कंप्यूटर साइंस दोनों के लिए यहाँ पे वैकेंसी है। उसके बाद में HR Executive के लिए यहाँ पे 26 वैकेंसी है। CSR, CSR Executive के लिए यहाँ पे 3 वैकेंसी टोटल है। बाकी आपकी कैटेगरी के साथ आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में जो सिंपली आपका क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, जहाँ पे ग्रेजुएट लेके आपको बी बीटेक जरूरी है उसी स्ट्रीम में, कंप्यूटर साइंस के लिए उसी स्ट्रीम में आपका बी बीटेक होना जरूरी है। 4 इयर्स फुल टाइम कोर्स याद रखना, पार्ट टाइम वाले those are not eligible. 15,000 आपको स्टाइपेंड मिलेगा। HR Executive जैसे मैंने आपको बताया बाकी स्ट्रीम्स के लिए भी जो नॉन टेक्निकल है, MBA, post graduate diploma in personnel management, personnel management and industrial relation, तो अगर आपका ये फुल टाइम कोर्स हुआ है तो आपको यहाँ पे 15,000 स्टाइपेंड मिलेगा अगर आप सिलेक्ट हो जाते हो। उसके बाद में CSR executive 2 years full time master in social work यानी कि MSV और रूरल डेवलपमेंट और आपका मैनेजमेंट या फिर इक्विवेलेंट कोर्स में अगर आपका हुआ है then it is 15,000 आपको यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा। Payment of an additional 2,500 in case no company accommodation is provided. Candidate who possesses the educational qualification as mentioned and passed within 2 years of the closing date and medically fit as per the provision of जो Apprenticeship Act है 1961 उसके हिसाब से एलिजिबल टू अप्लाई। अब यहाँ पे कौन-कौन लोग अप्लाई नहीं कर सकते ये चीज ध्यान से सुनना, क्योंकि यहाँ पे हर नोटिफिकेशन में आपको यही सारी चीजें कॉमन दिखेगी वैकेंसी के अलावा। सो Awaiting the results आप अप्लाई नहीं कर सकते। 18 ईयर्स से आगे आपका एज होना चाहिए। अगर आप ऑलरेडी अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में कर रहे हो तो आप नहीं अप्लाई कर सकते। एक साल से ज़्यादा अगर आपका एक्सपीरियंस है, जॉब एक्सपीरियंस, आप तभी भी अप्लाई नहीं कर सकते, यानी कि आपका एक साल से कम एक्सपीरियंस होना चाहिए। If any candidates found not eligible या फिर कुछ फॉल्स इंफॉर्मेशन होती तो वो कैंडिडेचर तो कैंसिल हो जाएगा। Okay, please note that on completion of period of apprenticeship training in Power Grid, the apprentice uh, shall have no claim. तो ये चीज हमेशा पूछते हैं कि अप्रेंटिसशिप होने के बाद क्या होगा क्या नहीं होगा। सो, ऐसा कुछ भी आपको ऑफर नहीं किया जाएगा, आपका सिर्फ ये ट्रेनिंग प्रोग्राम है जिसको आपको अटेंड करना है और कंप्लीट के बाद आपको सर्टिफिकेट वगैरह मिलेगा और आप उसका अच्छा यूज कर सकते हो आपके करियर के लिए, और आगे कभी वैकेंसी निकलती है कहीं पे भी तो आपको वो अच्छे से यूज कर सकते हो। सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में सबसे पहले बात करूंगा तो इसमें जो है आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स बहुत सिंपल है। सो, आपका उसी के बेसिस पे सिलेक्शन होगा। Short listed candidates shall be intimated through the register mail ID and will also appear for the आपका जो है वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट, जो भी आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन पुटअप करोगे। उसके बाद में नो टीएडी है, आपको जो है वेरिफिकेशन के दौरान नहीं मिलेगा। On successful of completion of document verification DV, उसके बाद में आपका medical certificate in prescribe format, execution of apprenticeship contract agreement, letter of engagement shall be issued in the candidate. यानी कि आपका जब मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा, इसका मतलब ये नहीं कि आपका फाइनल सिलेक्शन हो गया, जब तक आपके हाथ में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं हो जाता और दूसरा आपका मेडिकल सर्टिफिकेट जो है वो वैलिड नहीं हो जाता, तब तक आपका जो है फाइनल आपका एंगेजमेंट नहीं होगा। ओके, अप्लाई कैसे करना है मैं आपको आगे बताऊंगा आगे के इसमें। लास्ट डेट में इसका आपको बता देता हूँ, एक थर्टी फर्स्ट जुलाई है। अ, चलते हैं नेक्स्ट जो है इसकी लिंक की तरफ। तो आपका नॉर्थर्न रीजन का जो है फरीदाबाद, जिसमें बहुत सारे स्टेट्स कवर होते हैं, जैसे कि दिल्ली से आप अगर हो, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या राजस्थान, उत्तराखंड, तो उन जो कैंडिडेट्स के लिए ये वैकेंसीज है। यहाँ पे जो है एन आर वन यहाँ पे रीजन है तो दिल्ली का, जिसमें ITI Electrician की पांच vacancy, diploma electrical, diploma civil की दो और एक वैकेंसी इलेक्ट्रिकल के लिए तीन, ग्रेजुएट के लिए और ग्रेजुएट सिविल के लिए एक, ऐसे टोटल बारह वैकेंसी। हरियाणा के लिए छप्पन वैकेंसी है, जिसमें ITI Electrician, diploma civil electrical के लिए सोलह, दस, ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल जो है इसके लिए तेरह, सिविल ग्रेजुएट के लिए ती, तीन वैकेंसी और HR Executive के लिए चार, सॉरी 56 टोटल वैकेंसी है। उत्तर प्रदेश के लिए जो है यहाँ पे ITI Electrician की पाँच, पांच वैकेंसी, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल सिविल के लिए चार, तीन जो है ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल की वो है तीन, एंड आपका ग्रेजुएट सिविल अगर हुआ है तो एक वैकेंसी यहाँ पे, टोटल अठारह। उसके बाद राजस्थान के लिए 43 वैकेंसी है, बाकी अगर चेक करें तो इलेक्ट्रिशियन के लिए पंद्रह, बारह वैकेंसी डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल, पाँच वैकेंसी सिविल डिप्लोमा, सात वैकेंसी जो है वो ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल और सिविल के लिए यहाँ पे चार वैकेंसी, तो टोटल 43। उत्तराखंड के लिए तेरह वैकेंसी है, इसमें चार ही आपको ट्रेड मिलेंगे, वो है ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल के लिए तीन, ITI Electrician के लिए भी तीन, पाँच वैकेंसी डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल और दो वैकेंसी जो है वो सिविल जो है डिप्लोमा अगर आपका हुआ है। सो, ये है total vacancies okay for the region जो अभी आपको बताया। Uh, उसमें आपका ट्रेनिंग लोकेशन कहाँ का होगा, ये टेंटेटिव लिस्ट है। दिल्ली के लिए ये लोकेशन दिए है, हरियाणा के लिए ये, उसके बाद में राजस्थान, ये टेंटेटिव है, याद रखना, चेंजेस हो सकते हैं। उत्तर प्रदेश के लिए ये सारे लोकेशन, उत्तराखंड के लिए ये तीन लोकेशन। इन डिटेल आप यहाँ, यहाँ से जो भी आपका होगा उस हिसाब से आप यहाँ पे नोट डाउन करके रखो। ओके, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो मेरे ख्याल से बहुत सिंपल है। जहाँ पे भी Electrician लिखा हुआ है वहाँ पे आपको ITI ज़रूरी है। ग्यारह हज़ार स्टाइपेंड जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए डेफिनेटली आपका इलेक्ट्रिकल में डिप्लोमा, सिविल के लिए वही, ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल और ग्रेजुएट सिविल के लिए आपका इंजीनियरिंग, बाकी आपको स्टाइपेंड जो है डिप्लोमा के लिए बारह हज़ार है, पंद्रह हज़ार अगर आपका ग्रेजुएशन होगा तो फिफ्टीन थाउजेंड, वही HR Executive जो पोस्ट है उसके लिए फिफ्टीन थाउजेंड आपको यहाँ पे मिलेगा। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे सेम है, कुछ भी सिलेक्शन पैटर्न भी आपका सेम है। अप्लाई कैसे करना है मैं आपको लास्ट में एकदम बताऊंगा ताकि आप अच्छे से उसको आ, समझ पाए। उसके बाद में जम्मू के लिए जो है यानी कि एन आर टू जो नॉर्थर्न रीजन टू की बात करेंगे, जम्मू एंड कश्मीर, जिसमें वैकेंसी ट्वेंटी फाइव है। बहुत सारे पोस्ट के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, जैसे कि ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल के लिए दो, ग्रेजुएट सिविल के लिए चार, सिविल डिप्लोमा के लिए पाँच, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए तीन, Electrician के लिए छः, उसके बाद में डिप्लोमा इन ऑफिस मैनेजमेंट ये जो नया स्ट्रीम है उसके लिए एक, लॉ एग्जीक्यूटिव के लिए एक वैकेंसी, HR Executive दो, CSR Executive के लिए एक वैकेंसी, ऐसे टोटल ट्वेंटी फाइव। हरियाणा के लिए लगभग तेरह, बाकी डिप्लोमा सिविल के लिए दो, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल के लिए छः, Electrician के लिए दो एंड ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल के लिए एक वैकेंसी, सिविल के लिए दो वैकेंसी है यहाँ पे। उसके बाद में पंजाब के लिए बाईस वैकेंसी है और इसमें भी उसी हिसाब से जो है आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद में हिमाचल प्रदेश में पंद्रह। अब इन डिटेल मैं आपको नहीं बताऊं क्योंकि बहुत सारी यहाँ पे छोटे-छोटे जो है स्ट्रीम के लिए भी वैकेंसीज है। डिप्लोमा इन ऑफिस मैनेजमेंट जो है चंडीगढ़ में दो वैकेंसी है, लद्दाख में भी यहाँ पे सेवेंटी फाइव वैकेंसी, हर एक के लिए लगभग फिर रिस्पेक्टिवली फिफ्टीन वैकेंसी है। सारे इसमें देखेंगे तो मैं आपको एक जनरल बता दूं, ग्रेजुएट इलेक्ट्रिकल है, सिविल है, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल है, डिप्लोमा सिविल है, ITI Electrician मोस्टली है और ऑफिस मैनेजमेंट भी इसमें ऐड ऑन हो चुका है। तो उसी हिसाब से आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड यहाँ पे मांगा जाएगा। ऑफिस मैनेजमेंट का मैं आपको बता दूं यहाँ पे टेंथ क्लास पास विथ फिफ्टी परसेंट और हायर मार्क्स इन English subject with one year C T S या फिर C N C V T trade certificate in secretarial practice English stenography या फिर diploma in recognise by A I C T. तो ये सारा आपका एलिजिबिलिटी यहाँ पे क्राइटेरिया, उसको ट्वेल्व थाउजेंड आपको मिलेगा। डिप्लोमा वालों को जैसे मैंने बताया ट्वेल्व थाउजेंड ही है। लॉ के लिए uh, वो बताना रह गया। So graduate degree in any discipline and bachelor degree in law, that's it, आपका ये जरूरी है। बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे सेम है। ओके, कैंडिडेट्स अगेन आपका रिजल्ट जो है वो अवेटेड नहीं होना चाहिए। उसके बाद में नेक्स्ट चलते हैं। अभी वैकेंसी जो है मैं आपको ओवरऑल बताऊंगा इन डिटेल, आप यहाँ पे चेक कर सकते हो बाद में, क्योंकि मैं आपसे सारे लिंक जो है वो शेयर कर दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो एन आर जो है थ्री, उसके लिए जो वैकेंसी उत्तर प्रदेश में वहाँ पे नब्बे वैकेंसी है, वही सारे स्ट्रीम्स के लिए जो मैंने ऑलरेडी आपको बताया है टोटल। उसके बाद में उत्तराखंड जो एन आर थ्री है, यहाँ पे पाँच वैकेंसी, इसमें भी diploma electrical, I T I electrician और HR Executive के लिए पाँच। ट्रेनिंग लोकेशंस यहाँ पे दिए हुए हैं। उत्तर प्रदेश यानी कि बड़ा स्टेट है तो बहुत सारे यहाँ पे ट्रेनिंग सेंटर्स है। बाकी फिफ्टीन, ट्वेल्व एंड इलेवन याद रखना, नया कुछ होगा तो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। उसके बाद में नेक्स्ट जो है वो ई आर वन यानी कि ईस्टर्न रीजन की तरफ चलते हैं। ईस्टर्न रीजन में टोटल वैकेंसी जो है वो फिफ्टी फोर है बिहार के लिए, झारखंड के लिए बीस वैकेंसी है और बाकी जो है यहाँ पे एड ऑन जो हुआ है वो ई एन टी सी यानी कि इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन जो है वो ऐड हुआ है। सो उसके लिए यहाँ पे जो है दो वैकेंसी है एंड यहाँ पे भी दो वैकेंसी है। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट जो आपका आता है वो है कोलकाता। सो ई आर टू जो कोलकाता रीजन है यहाँ पे है वेस्ट बंगाल। सो वैकेंसी सिक्सटी थ्री है वही सारे स्ट्रीम के लिए। उसके बाद में आठ वैकेंसी जो है वो सिक्किम के लिए है, वेस्ट बंगाल प्लस सिक्किम का ये नोटिफिकेशन है। उसके बाद में नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो है वो है नॉर्थ ईस्टर्न यानी कि एन ई आर रीजन जो आपके सारे आते हैं, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, सेवन सिस्टर्स या फिर वो साइड। सो इसके लिए जो है वैकेंसीज वो आपकी हर एक के लिए ए आर यानी कि अरुणाचल एपी अरुणाचल प्रदेश के लिए जो वैकेंसी तीस है, आसाम के लिए फिफ्टी वैकेंसीज है, उसके बाद में मणिपुर के लिए चार, बीस वैकेंसी मेघालय, मिजोरम के लिए चार वैकेंसी है, नागालैंड के लिए चार, उसके बाद में त्रिपुरा के लिए आठ वैकेंसीज टोटल यहाँ पे है। वही सारे क्वालिफिकेशन के लिए बस आपका जो होगा उसके हिसाब से आप यहाँ पे देख सकते हो और उसी हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट जो है आपका वो है उड़ीसा प्रोजेक्ट्स जो है भुवनेश्वर। सो यहाँ पे जो है उड़ीसा के लिए 47 टोटल वैकेंसी है। ओके, HR Executives के लिए लेके मोस्टली आपको graduate electrical, graduate civil common दिखेगा, diploma civil, diploma electrical common दिखेगा।
HR Executive भी बहुत से जगह पे कॉमन है और Electrician भी था, इसमें नहीं है। 47 वैकेंसीज आपको टोटल यहाँ पे है। अ, आते हैं महाराष्ट्र की तरफ जो है आपका वेस्टर्न रीजन फर्स्ट। ओके, अ, इसमें जो वैकेंसी है टोटल वो बता दूँ 58 है, जिसमें छत्तीसगढ़ भी इन्होंने ऐड किया है रीजन, तो वो है 42 वैकेंसीज। ओके, एंड मध्य प्रदेश जो है वो है आपकी 4 वैकेंसी, गोवा रीजन के लिए भी यहाँ पे 4 वैकेंसी है। कुछ नए यहाँ पे नहीं है स्ट्रीम्स, वही सारे जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिए। ओके, उसके बाद में जो नेक्स्ट आता है आपका ये है ट्रेनिंग सेंटर। अ, मध्य प्रदेश और गोवा के लिए दो ही ट्रेनिंग सेंटर्स यहाँ पे अलोकेट है। नेक्स्ट आपका चलते हैं डब्ल्यू आर टू, जिसमें आता है गुजरात। गुजरात में जो वैकेंसी है उसके बारे में आ, बता दूं टोटल है 53। उसके बाद में कुछ जो पार्ट है मध्य प्रदेश वहाँ पे है 56। यहाँ पे भी आपको बाकी जो ट्रेनिंग आपके डिटेल्स है वो पता चल जाएंगे। नेक्स्ट आते हैं आपकी जो है second last southern region S R one and S R two. तो आंध्र प्रदेश जो है तेलंगाना यहाँ पे 42 है और तेलंगाना में 32 यहाँ पे वैकेंसीज है। बाकी ट्रेनिंग लोकेशंस का टेंटेटिव लिस्ट यहाँ पे दिया है। कुछ नया पोजीशन इसमें भी नहीं है, वही सारे पोजीशन के लिए वैकेंसी है। उसके बाद में लास्ट जो है आपका एस आर टू यानी बैंगलोर के लिए यहाँ पे कर्नाटका 28, तमिलनाडु 62, केरला के लिए 22 वैकेंसी है टोटल। और यस वही सारा आपका। और एक चीज़ यहाँ पे जो ऐड हुई है सेक्रेटरियल असिस्टेंट की जो पोस्ट है उसके लिए जो आपका ट्रेड है उसके लिए आपका टेंथ पास नॉलेज आपको स्टेनोग्राफी, कमर्शियल प्रैक्टिस या सेक्रेटरियल का या फिर कंप्यूटर एप्लीकेशन का आपको अच्छा खासा नॉलेज होना चाहिए। उसके लिए जो आपको 11,000 स्टाइपेंड मिलेगा ITI का ट्रेड जो है उसके जैसा। ओके, तो मेरे ख्याल से अभी मैंने आपको क्लियर कर दिया वैकेंसी। ज़्यादा इन डिटेल में मैंने स्टार्टिंग में बताया, लेकिन बाद में वही सारे वैकेंसीज थे, तो आप आपकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से चेक कर सकते हो। इसका पूरा लिंक मैं आपको दे दूंगा, लेकिन अभी बात करेंगे अप्लाई कैसे करना है ऑनलाइन। सो आपको सबसे पहले स्टेप वन क्या करना है, गेट your NATS और फिर NAPS रजिस्ट्रेशन नंबर। अब NAPS और NATS यानी कि आपको क्या करना है वो मैं आपको पहले बता दूं कैसे आपको अप्लाई करना है। तो स्टेप वन आपका ये है, अगर आप अप्लाई कर रहे हो HR executive, CSR executive, executive law या फिर ITI Electrician, तो आपको कहाँ रजिस्ट्रेशन करना है, apprenticeship dot G O V dot in. अगर आप डिप्लोमा या फिर आपका डिग्री हुआ है देन आपको एम एच आर डी NATS पे आपको जो है रजिस्टर करना है। ओके, याद रखना, क्योंकि ITI वाले यहाँ पे नहीं कर सकते, डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल या डिप्लोमा डिग्री या फिर सिविल वाले अप्रेंटिसशिप इंडिया में नहीं कर सकते रजिस्ट्रेशन, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन नंबर आपको ज़रूरी है, तो आपको क्योंकि वहीं से मिलेगा। तो मैं आपको दोनों लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। अप्रेंटिसशिप इंडिया की आपको पहले सबसे मैं साइट दिखा दूं, ये है अप्रेंटिसशिप इंडिया की साइट। ओके, यहीं से आपको जो ऊपर की तरफ जो आपको मिल जाएगा एक रजिस्ट्रेशन का, आपको यहाँ पे कैंडिडेट पे क्लिक करके आपको सीधा रजिस्ट्रेशन करना है, या फिर आप ऑलरेडी रजिस्टर हो तो आपको लॉगिन करके आपका देना है जो रजिस्ट्रेशन नंबर, क्योंकि वो जरूरी है यहाँ पे अप्लाई करने से पहले।
ओके, ये हो गया उसका। उसके बाद में M H R D NATS के बारे में बात करूंगा तो डिप्लोमा या फिर डिग्री हुआ है तो आपको क्या करना है, एनरोल करना है इस साइट पे। उसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यानी कि अब तक मैं आपको जो है लिंक जो प्रोवाइड करने वाला हूँ वो तीन लिंक अब तक मैंने बताए। एक तो ये जो आपको सामने नजर आ रहा है उसका लिंक, दूसरा लिंक आपको अप्रेंटिसशिप इंडिया का, तीसरा लिंक आपको M H R D NATS का। ओके, जब आपका ये कंप्लीट हो जाएगा तब आपको क्या करना है, apply for apprenticeship power grid. अब ये चौथा लिंक आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, ये है वो लिंक। अब यहाँ पे आपको जो है एकदम मतलब जो, अ, हर एक, अ, पोस्ट आईडी के साथ यहाँ पे बताया है। तो आपको जब भी आप अप्लाई करोगे एक चीज़ याद रखना, सबसे पहले तो आप अपने रीजन के हिसाब से करोगे और रीजन में आप जहाँ जहाँ एलिजिबल है वो आप नोट डाउन करके रखो और यहाँ पे आपको जो है वो मिल जाएगा। ओके, रीजन तो आपको सिंपली पहले क्या करना है, यानी कि आपको स्टेप टू कहाँ से शुरू करना है वो मैं बता देता हूँ। यहाँ से आपको शुरू करना है, क्लिक here to apply, क्योंकि लॉगिन तो नहीं हुआ है तो क्लिक here to apply से आपको शुरू करना है। ये रहा आपका चौथा लिंक, ओके, जहाँ से आपको अप्लाई करना शुरू करना है। ओके, और जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको क्या-क्या चीज़ें चाहिए वो भी मैं आपको बता दूं। फोटोग्राफ फिफ्टी के बी, उसके बाद में सिग्नेचर थर्टी के बी के अंडर जेपीजी फॉर्मेट में, टेंथ आपका जो है, अ, वो सर्टिफिकेट, मार्कशीट, then twelfth का अगर होगा, उसके बाद में डिप्लोमा डिग्री ITI सर्टिफिकेट, अ, उसके बाद में कास्ट सर्टिफिकेट, क्योंकि उसी के हिसाब से आपको जो है यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन यानी कि जो वैकेंसीज है उसके हिसाब से PWD certificate and other certificate. कोई भी फीस आपको यहाँ पे पे नहीं करना है। और जब, अ, ओके एंटर the NATS या फिर आपका NAPS रजिस्ट्रेशन आईडी जैसे मैंने आपको बताया यहाँ पे, और उसके बाद में आपको यहाँ पे चेक बॉक्स में क्लिक करके सबमिट करके आपका फॉर्म फिलअप करना आगे शुरू करना है। जैसे मैंने आपको अगेन बता रहा हूँ जो है डिप्लोमा डिग्री MHRD NATS और बाकी सारे अप्रेंटिसशिप इंडिया, इस पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन करना ही है। Candidate should apply for one trade only for near by location. Okay, तो एक ट्रेड अच्छे से उसको सिलेक्ट करके अप्लाई करो। बाकी जो नॉट एलिजिबल है उनका मैंने पहले ही स्टार्ट में बता दिया है। Candidates can apply only one region for his और हर चॉइस, एक ही रीजन को अप्लाई कर सकते हो आप। ओके, सो ये लिंक मैं आपको डायरेक्टली दे दूंगा, चौथा लिंक जहां से आप अप्लाई कर सकते हो जब आपका पहला स्टेप कंप्लीट हो जाएगा। इकतीस तारीख इसका लास्ट डेट है। ओके, uh, उसके बाद में educational qualification as mention pass जो है within two years from the closing date of application. Yes, आपका जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो पास आपका within two years of the closing date of the application होना चाहिए। ओके, अगर आप अभी अप्लाई कर रहे हो मतलब, अ, उससे पहले दो साल पहले आपका, अ, दो साल के अंदर अंदर आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड यानी कि पास्ट होने चाहिए, मेडिकली फिट वगैरह सारी चीज़ें। नॉट अप्लाइड तो मैंने बोल दिया है कौन कौन नहीं कर सकते। अ, कोई अप-, कोई एप्लीकेशन करने के बाद भी, अ, उसको रिजेक्ट किया जा सकता है अगर उसका सही नहीं होगा। बाकी सिलेक्शन प्रोसीजर आपके परसेंटेज ही मैटर करेंगे।
बहुत अच्छी एक अपॉर्चुनिटी है अच्छे सैलरी के साथ, क्योंकि बाकी जगह पे जो अप्रेंटिसशिप में उतना स्टाइपेंड नहीं मिलता है। और PGCIL एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप ये ट्रेनिंग कर सकते हो। सो चारों लिंक मैंने आपसे शेयर कर दिए हैं, अप्लाई करो। मेरे ख्याल से मैंने जितना इन डिटेल में बताने की कोशिश की उतना बताया। आप जो वैकेंसी वाला पार्ट है वो स्किप भी कर सकते हो देखते टाइम, क्योंकि होता है क्योंकि बहुत सारे वैकेंसीज है इसमें, तो भी मैंने बहुत सारे बताए और बहुत सारे मैंने भी स्किप किए, क्योंकि आप जो है वही वैकेंसीज जिसको आपको अप्लाई करना है उसी की तरफ आपको ध्यान देना है। आपका एजुकेशन तो एक ही हुआ होगा जिसके हिसाब से आप अप्लाई करोगे। सो, बाकी ये चैनल को सब्सक्राइब करो। पांचवा लिंक मैं आपको Telegram channel का भी दे दूंगा, उसमें भी आप ज्वाइन हो सकते हो, क्योंकि ऐसे ही वैकेंसीज ऑलरेडी पोस्टेड है, आप जाके चेक कर सकते हो। फिर आप ग्रेजुएशन हो, आपका डिप्लोमा हो, नॉन टेक्निकल फील्ड से हो, या फिर आपका कोई दोस्त है, हर दिन आपको जॉब अलर्ट से चैनल पे ऑफिशियली मिलते रहेंगे, जो भी ऑफिशियली आएंगे। फिर वो प्राइवेट रहो, गवर्नमेंट सेक्टर के रहो, तो उसके लिए आपको दो चीज़ें बहुत ज़रूरी है, सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को हिट करो, क्योंकि डेट्स निकल जाती है, फिर आप फॉर्म फिलअप नहीं कर पाओगे, या फिर डिटेल्स कोई मिस हो जाता है तो बाद में ये चीज़ होती है कि क्वेश्चंस आते हैं कि ये गलती से ये अभी मैंने अपलोड किया है, गलती से ये अपलोड किया। सो ये चीज़ ना हो, इसलिए पूरा अच्छे से वीडियो देख लो, उसके बाद अप्लाई करते जाओ। So thank you all, all the best and stay tuned to the channel.